तीन दिन सिर्फ दो चमच दही में मिलाकर खालो पूरी जिंदगी, सुगर, कॉलोस्ट्रोल, पेट के रोग, मुटापा, जोडों का दर्द और ये दिल से जुड़ी बिमारियां आपको जीवन में कभी नहीं होगी नहीं आपको कभी बुडापा आएगा और ये नुस्का आ हर त्रहें की कमजोरी का इलाज करतेगा, नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज की इस वडियो में हम आपको एक ऐसे चमतकारी नुस्खे को बना कर दिखाएंगे, जो आपके सरीर की हर त्रहें की बीमारी का इलाज करेगा, और आपके सरीर में एक नई ताकत का संचार करेगा दोस्तो इस नुस्खे को बनाना भी बिलकुल आसान है आप इस नुस्खे को अपने घर पर ही बना सकते हैं और इसका हर रोज पर्योग कर सकते हैं और इससे होने वाले फाइदों को उठा सकते हैं दोस्तो इस नुस्खे को लेने से आपको कभी बुडापा नहीं आएगा, आपके चेहरे पर गलो आ जाएगा, आपके उमर बढ़ने की पर गिरिया रुख जाएगी दोस्तो, आप 75 साल की उमर में भी 25 साल जैसे दिखाई देंगे दोस्तो, दोस्तो आपके सरीर की हर त्रहें को कंट्रोल करना चाहते हैं, तब भी दोस्तो ये नुस्खा आपके लिए वरदान है, क्योंकि सुगर रोगियों के लिए ये एक चमतकारी दवा है दोस्तो, ये आपके सुगर लेवल को कंट्रोल करने के साथ साथ, आपको इस सुगर की विमारी के कॉम्पलिकेशन से भी बचा कर रखेगा दोस्तो यदि आपका कोलोस्टोल बड़ा हुआ है और आप इस बड़े हुए बैड कोलोस्टोल को कम करना चाहते हैं तब भी दोस्तो ये नुस्खा आपके लिए वर्दान है क्योंकि ये आपके सरीर में बड़े हुए बैड कोलोस्टोल को कम करके अच्छ दिखाई देंगे दोस्तों आपकी heart blockage खुल जाएगी और आपको कभी ये heart attack नहीं आएगा दोस्तों क्या आपको पेट के रोग है यनि आपको पेट में gas, गैस, कभज और ये acidity की समस्या है या आपको सीने में जलन रहती है, दोस्तों इन सब कभी येessel रामबान इलाज है और दोस्तों ये हमारी पेट के रोक हैं, कबज, गैस और एस्टिटी जो हमारी सरीर के 72 बीमारियों का कान बनती हैं तो दोस्तो ये नुसका आपके सरीर के 72 बीमारियों का इलाज कर देगा आपको इन पेट के रोगों से बचा देगा आपके पाचन दिन तरको मजबूत करने का काम करेगा जिससे कि आपको ना तो कबज होगी, ना गैस होगी और ना ही ये एस्टिटी की समझ्यास दाएगी दोस्तो क्या आपको मोटापा है और आपके पेट पर चरवी है या कमर पर चरवी है, या जांगो पर चरवी है यानि 15 दिन में आपको इसका चमतकारेक रजेल्ट मिलेगा यदिया मोटापे के लिए उसको प्रयोग करना चाहती हैं दोस्तो क्या आपको जोडों में दर्द रहते हैं या आपके सरीर की हडियां कमजोड हैं और इस जोडों के दर्द से भी छुटकारा पाना चाहते ही तब भी आप सिर्फ दो चमच दही में मिलाकर खाईए और आपके सरीर की हडियां वजर के समान मस्बूत बन जाएगी और आपको कभी ये जोडों का दर्द नहीं होगा दोस्तो इस नुस्खे को लेने से आपके सरीर की रोग परतरोदक शम्ता इम्यून पावर भी बहुत अधिक बढ़ जाएगी और दोस्तो यह तो आप जानते ही हैं कि यदि आपके सरीर की इम्यून पावर हाई होगी तब आप बहुत रहें कि बीमारियों से बचे रहेंगे इतना चमतकारी है इस नुस्खे का सेवन तो चले दोस्तो जानते हैं कि ये है क्या जो इतनी आदित चमतकारी है दोस्तो इस नुस्खे की जो मुखे समग रहे है वो है दोस्तो अलसी अलसी के बीज जिनको फ्लैक्सीड भी बोलते हैं इंगलीज में दोस्तो अलसी बहुत अधिक चमतकारी है दोस्तो अलसी ओमेगा 3 का सबसे अच्छा स्ट्रोथ है इसमें ओमेगा 3 फैट्टी एसड भरपूर मातरा में पाये जाता है और दोस्तो अलसी के बारे में एक बात कही जाती है कि यदि आपको हाट ब्लोकिस है, कोलोस्टोल बड़ा हुआ है, मुटापा है या डाइबडिस की बीमारी है, तब आपको अलसी का सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि ये अलसी उनके सरीर की हर तरहे की कमजोरी का इलाज करती है उनके मुटापे को कम करती है, डाइबडिस को कंडोल करती है, हाट ब्लोकिस का इलाज करती है और इनके सरीर को ताकतवर और फोलादी बनाने का काम करती है ऐसी है ये अलसी अब जानते हैं इस नुस्खे को आपने बनाना कैसे है दोस्तो आपने क्या करना है अलसी लेनी है और उसको ग्रैंडर में डालकर अच्छी तरहें से ग्राइंड कर लेना है जैसे कि यह हमने ग्राइंड की हुई है अब आपने दही लेनी है एक कडूरे जैसे कि यह हमने ले अब आपने इसमें OC के दो चमच मिलाने हैं उनको अच्छी त्रहें से mix कर लीना है दोस्तो आपने इसका 7 करने हैं लेकिन यदि आप अपने स्रीर को ताकतवर और फोलादी बनाना चाहाते हैं तब आपने इसमें सहद का भी परियोग कर लेना है एक चमच सहद मिला लेना है जैसे कि हमने मिला लिया एक तो इससे आपको टेस्ट अचाएगा उपर से आपके सरीर की कमजोरी का इलाज करेगा आपके सरीर में ताकत बढ़ देगा आपके सरीर को फोलादी बना देगा और यदि आपको डाइबटीज है और तब आप इसका सेवन करते हैं तब आपने इसमें सहद का परियोग नहीं करना है बाकि आप सहद का परियोग कर सकते हैं तो दोस्तो यदि आप अलसी को इस तरीके से दही में सिरफ दो चमच मिला कर खाएंगे तो आपका पूरा स्रीर बिलकुल निरोगी बन जाएगा आपके स्रीर की हर तरहें की बीमारी का इलाज हो जाएगा आपके स्रीर की इम्मून पावर रोगों से लड़ने की सकती बढ़ जाएगी और आपको पूरी जिंदगी ये सुगर, कोलोस्टोल, पेट की रोग, मुटापा, चोनो का दर्थ और ये दिल की बिमारियों का सामना नहीं करना पड़ेगा नहीं आपको कभी बुड़ा पाएगा और नहीं आपके सरीर में किसी भी तरहें की कोई कम जोड़ी होगी तो दोस्तों, देर किस बात की हैं आप भी आज ही इसका प्रियोग सुरू करतीजी और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना दीजी तो दोस्तों, यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजी इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजी और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा देजी ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वडियो की नोटिकेशन आते रहे धन्यवातों